एता हर किसे नूँ पता है कि शिरी गुरु अर्चन देव जिनू जालम चंदू अते जहांगीद ने 1606 एसमी विच कुरूर यात्नामा देके शहीद कीता सी पर गुरु जिनू शहीद करन देव मुख की कारन सी ओ लोग कौन सी जिना करके गुरु अर्चन देव जिनू तत्ती तवीते बिठा के शहीद कीता गया गुरु जिदी शहादत दा असली कारन जानन लई किर्पा करके आप जी इस वीडियो नू अखीर तक देखो गुरु अर्चन देव जी सिखान दे पंजवे गुरु सन जो चोथे गुरु शिरी रामधास जी दे छोटे पुतर सन गुरु अर्चन देव जी विच मोजूद तेर सारे गुना नू वेक दे होये आप जीनू सिखान दा पंजवा गुरु बनाया गिया गुरुजी दा वड़ा प्रा प्रिथी चन्नू इस गल्दा बहुत दुख होया क्योंकि ओ अपने आपनू गुरुगदी दा असल वारस समझता सी अपने छोटे प्रानू गुरुगदी दे बैठे वेख ओ मनी मन पोना नाल इर्खा करन लगा प्रिथी चन्दी इर्खा इस कदर बद गई कि ओने बोत वार गुरुजी दे पुतर शिरी हर्गोबिर साहिब जीनू बच्पन विजही जानो मारंदी बथेरिया साजशा रचियां पर निरंकार दी किर्पा नाल उना दा बाल भी बांकाना होया उस्तों बाद उस्ते कटर पन्थी मुगला नाल हाथ मिला लिया अते गुरुजी दे गुरुद साजशा करन्या शुरू कर दिदिया ऐ गुरुजी दी शहादत दा सब्तों वड़ा कारण सी प्रिथी चन्ने आग विच क्यों पांदा कम कीता सी उस्तों विले देशता राजा जहाँगीर सी जो बड़ा कटर मुसल्मान सी गुरुजी दी हिंदूआं ते मुसल्माना विच वद्रे प्रसिद्धी नू किसे वी तरा जहाँगीर खतम करन्दी कोशिश करदा रेंदा सी प्रिथी चन्न लाई अज जेहे समय विच जहांगीर नाल हाथ में लौन दा उस लाई एक चंगा मोका सी गुरुजी दी शहीदी दा दूजा बड़ा कारन सी चन्दू चन्दू असल विच जहांगीर दा दिवान सी यानि रेविन्यू अफिसर ओ बहुत रईस सी ते ओनू अपनी रईस सी दा बड़ा मान सी क्या जान्द है कि एक वारी उसने अपनी लड़की वास्ते कोई चंगा वर लबबन लई पंड़ता नू थाँ थाँ पेजिया पंड़त चंगा वर लबबन लई अमरे सर चाप उजे गुरु अरचिन दे जिदी प्रसिद्य सुनके पंड़ता ने दरबार चाके गुरु जी दे दर्शन कीते जितो ओना दी नजर गुरु जी दे इकलोते पुतर शिरी हर्गुमें साहिब जीते पई ता ओना दा सोना रूप देख के पंड़त दंग रह गए उना ने उससे वेले गुरु जी नाल मिलके शिरी हर्गुमें साहिब जी दे नाल चंदु दी लड़की दा रिष्टा पका कर देता जितो ऐ सारी गल्पंड़ता ने वापस आके चंदु नु दस्ती तक चंदु हंकार विच कैन लगा तुसी एकम चंगा नहीं किता ओ गुरु कर साड़े रुध पे तो बहुत नीमा है ते साड़े नाल किते वी ओ मेल नहीं खांदे तुसी ता चुबारे दी इट मोरी ते ही लायाए हो उस वेले पंड़त नाल कुछ सिखवी सी जो तो ओनाने चंदु दे मुखों अपने गुरु जी लई अपमान जनक शबस सुने ता ओनानों बहुत बुरा लगिया उना सिखवी जो एक सिख गुरु जी को लाया ते ने मरता नाल पेंदी किती गुरु जी चंदु अपने आपनों चोबारा अथे गुरु करनों मोरी दस्ता है इसलए आप जी किरपा करके इस रश्ते नों परवान ना करियो गुरु अर्जिन्देद जी ने पाई गुर्दास जी बाबा बुड़ा जी अते होर अपने कुछ खास सिखानों बुलाके एस सारी गलबात दस्सी औरना सार्या ने इकको अवाज विच केहा गुरु जी तुसी हंकारी चंदु नाल रिष्टा ना जोड़ू अगले दिन जदु चंदु दे पंड़त शगल लेके गुरु जी दे दरबार विच पुझे तक गुरु जी ने शगल लें तो मना कर देता नाले केहा चंदु ने गुरु करदा अपमान किता है इसलिए मैं ए रिष्टा उस हंकारी नाल नहीं जोड़ सकदा वंड़ता ने वापस चाके ऐस सारी गल बाद चंदु नुदस सी चंदु पहुत शर्मिंदा होया उसने गुरु जी नो मनान लेई एक लाख रुपया पेजिया पर गुरु जी ने ऐ पैसा लें तो इनकार कर देता ते के हा जे चंदु सारी दुन्या दी दोलत वी सानु देना चाहे ता भी ओ ए रिष्टा नहीं करनगे चंदु नुजदु इस गल्दा एहसास होया कि गुरु करतो रिष्टा टुटन बाद उसने कुड़ी सारी उमर कुमारी रह जावेगी ता गुरु जी दा ओ व्यरी बन गया उसने बड़े क्रोध वीच आगे केहा मैं गुरु जी नाल इस अपमान दा बदला लेके रवागा इस्तों बाद उसने जहांगी नू लगा तार गुरु जी दे विरुध पढ़काना शुरू कर देता गुरु जी दे वड़े प्राप प्रिथी चंद जो गुरु अर्जिन देव जी दे विरुध सन उना ने चंदु नाल मिलके अपने दुखडे सांजे कीते अथे उसनू किहा कि तुसी मैनू गुरु गद्दी दा खोया होया हक किसे भी तरा वापस दिवाओ चंदु पहला तो ही गुरु जी दा वेरी सी उसने प्रिथी चंदी गल मन दिया होया उने अपने एक आदमी सुलई खान नू फोच दे के अमरी सर पेजिया ते केहा कि तुसी जाके गुरु अर्जिन देव जीनू किसी भी तरा गुरु गद्दी तो हटा के उनना दे प्रा प्रिथी चादनू गुरु गद्दी ते बिठा के आओ जिस वेले गुरु जी ते सिखा नू सुलई खान दा पता लगया कि ओ फोजा लेके अमरी सर आ रहा है ता उनना ने गुरु जी अग्ये बेंती किती कि तुसी जहां गिर्दे पिता अकबर नू ऐसारी गालबाद दसो गुरु जी ने संग्दानों तीरज दिन्द्या होयां किया हा कि सानू केवल वहे गुरु ते प्रोसा रखना चाइदा है अते उस दी रजा वीच रहना चाइदा है इतिहास वीच दर्ज है कि सुलेई खान जदो लखोर तों अपने फोजन लेके गुरु जी कोल आरया सी ता रस्ते वीच प्रिथी चन्दे कर एक राध ठैरिया अगले दिन प्रिथी चन्द सुलेई खान नू अपना इटाना पठ्था दिखान ले ले गया क्या जदा है कि सुलेई खान बोध हंकारी सी उसकोल एक बोध वधिया नसल दा कोड़ा सी जिस्ते उसनों बड़ा मान सी जिद उस दा कोड़ा पठ्थी को लाया ता अचानक एक पक्षी उर्दा होया कोड़े अग्या गया कोड़ा डर के सुलाई खां समेथ दिवार टप के तपदे पठे विचे जाड गया देखदे ही देखदे सुलाई खां कोड़े समेथ सड़ के सवा हो गया इस तरह पृथी चन्दी ऐ साजश भी नाकाम्याब रही अते सुलाई खां दी सारी फोज वापस लहोर परत गई जांदया जांदया फोज देख कमांडर ने पृथी चन्दनू सुलाई खां दी मोद जिम्मेदार ठेराया अते तमगी दित्ती इस बोध वड़े नुकसान दा नतीजा तो हानू पुगतना ही पवेगा जदो पृथी चार्यों ऐस समझ लगी कि हून ता मुगल राजवी उस दे विरुध हो गया है ता ओ चुप चब बैगया ते गुरु जी दे विरुध फिर कोई साज़श करंदी हिम्मत ना जूटा सकिया हुन असी दूजी तरफ देखिये ता इस तरह दिया चाला चल के जदो शंदूती इक न चली ता उसने जहांगीर नू गुरु जी दे विरुध बढ़काना शुरू कर देता पर जहांगीर ता बाशा बढ़न तो पहले तो ही सिख गुरुआ दे खलाफ सी अते गुरु नालक देवजी दे परचार नू रोकन दमन बना चुका सी क्योंकि चार-पंच पीडिया तो लगा थार बहुत सारे हिंदू अते मुसल्मान सिख गुरुआ दे संगत कर रही सन जदो की जहांगीर दे पिता अकबर सिख गुरुआ दे पोस सम्मान कर दे सन जहांगीर नू अपने पिता दी एगल रासना आई उसने अपनी आटो बाइग्राफी विच लिख्या है कि कई बार मैं सोच्या है जो चूटती दुकान चार-पांज पीडियां तो चली आ रही है उसनो बंद कर दिया क्योंकि उस दुकान विच पोले पाले हिंदूआ दी था हुन मुसल्मान भी जान लग पैहन जहां गेन नू सब तो वड़ी तकलीफ ता ओदो होई जदो पंजाब वेच मुसल्मान तरम फैलान दा कम साइन मिया मिर जी नू सोंपया गया पर साइन जी ने तरम दा परचार करंदी बजाए गुरु अर्चन देव जी नू अपना गुरु मन बैठे अथे कुरान शरी पढ़न दी था सुख्पनी साइब दा पाठ पढ़ना शुरू का देता ए गला देखके जहां गेन नू लगिया कि कित्थे गुरु जी साड़े मुगल राजलाई कोई खत्रा ना बन जान देख्या जाए ते जहां गेन सारे लोकानों इसलाम विचले आउना चांदा सी अथे चंदू दी कटना तो पहला ही जहां गेन गुरु जी नू शहीद करन दा मन बना चुका सी ओ सिरफ एक बहाना लब्रिया सी फिर उसनू ऐ बहाना अपने पुत्तर खुस्रो वल्लो बगावत करनते मिल गया किया जादा है कि खुस्रो एक चंगा इंसान सी उसते अंदर अपने दादा बाशा अकबर दे गुन सी ओ वी गुरु अर्जन देव जी नू अपना मुर्शद अपना गुरु मंदा सी खुस्रो नू अपने पिता दियां कटरवादी नितियां बिल्कुल पसंद नहीं सी उसते फिरोध करनते उसनू जहागिर्ने बगावत ते जुलम वीच कैद कर दिता किसे तरह ओ अपने पिता दि कैद चो बच के अपनी जान बचा के काबल जारया सी ता रस्ते वीच तरन ठारन रुकिया जित्थे उस दी मुलाकात गुरु अर्जन देव जी नाल होई गुरु कार उसने जाके लंगर परशाद भी छकिया इस तरह बागी खुसरों दी अपने पिता दे दुश्मन नाल मुलाकात ने जहांगीर नू गुरु जी नू शहीद करन लई एक चंदा बहाना दे दिता लाहोर दहा का मुर्तजा खां काफी समय तो जहांगीर नू गुरु जी दी खबरां पेश्दा रेंदा सी जिस विच उसने लिखिया से कि गुरु जी ने तेरे पुतर नो अशीरवात देता है अते उस दे मत्थे तिलक लगाया है अठाई अप्रेल 1606 इस्वी नू जहांगी ने गुरु जी नू लाहोर बुला के दरबार वेच पेश किता उसने गुरु जी दे सामने तिन शर्टा रखिया देखे हाँ जेकर तुसी साड़ियां सारियां शर्टा मन लबोगे ता आप जीनू रिहा कर देता जाएगा पहले शर्ट सी तुसी आज शिरी गुरु करन साहिब वेच साड़ि मर्जी देबानी दरज करो गुरु जी ने अजेहा करनों मना कर देता ते केहा एता खसम देबानी है जो तूर्तों आई है किसे इंसान दे मर्जी देशब्द इस विच दाखल नहीं किते जा सके जहांगेर ने फेट दूजी शर्ट सनाई दिवान चंदू साटा एक वफदार आदमी है इसलए उसकी तीईदा रिष्टा अपने पुतर शिरी हर्गुबिन साहिद जी नाल पक्का कर दे ता गुरु जी ने जवाब दिता कि चंदूती तीईता साड़िवी ती है उसका को जहांगेर ने गुरु जी अग्ये तीजी शर्ट रखी कि तो हाड़े कोल बहुत पैसा है जिसते नाल आप जी तरंतारन ते होर गुरु करादा निर्मान करा रहे हूं इसलए तो हानू हर साल दो लाख रुपैदा टेक्स सरकार नू देना पएगा गुरु जी बोले गुरु करदी दोलत ते केवल ते केवल संगत दाही अधिकार है ऐ पैसा लंगर लई वरतिया जा सकता है गरीबा लई वरतिया जा सकता है प्रंतु इस दस्वंद दी रकमनाल टेक्स नहीं परिया जा सकता जत गुरु जी ने जहां गिर्द एक वी शर्त ना मननी ता उसने गुरु जी नू किया कि तुसी मेरे बागी पुतर खुसरो नू अपने कार पना दिती है जो तुसी बहुत वड़ा गुना किता है इसलए जहांगेर ने गुरु जी नू शहीद करन्दा हुकम सुना दित्ता अते ओना नू चंदु दे हवाले कर दित्ता गया इतिहास विच दर्ज है कि पांच दिनां तक चंदु द्वारा गुरु जीनू कुरूर यातनाम दित्तियां गया ते ती मई 1606 इस्वीनू गुरु जी जोती जोत समा गय कर दो दूश में पांच दाओ करन्दा थे जोताओ कुरु कर दोदो में भीजे सक चंदु द्वारे कि रित्ति आ कि कि ईपके दे नुष टे जोता हुआ चंदू और है